2019 पार्लिमानी इलेक्शन से कुछ महीने पहले ही एक ऐसी रिपोर्ट Delhi के मुतलिक सामने आई है, जिसकी बिना पर BJP और Kejriwal की Aam Party को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ेगा। क्या इसका फ़ायदा Congress ले सकती है? ये सब कुछ इस रिपोर्ट के बाद ही हम आपको बताएंगे। माहौल की निगरानी करने वाली दो बैनुल अक़वामी तंजीमों ने भारतीय दारुल हुकूमत नई Delhi को दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार दे दिया। बैनुल अक़वामी ख़बर रसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ये बात फ़िज़ा में मौजूद मादे के ज़रात या पी एम दो अशारिया पाँच के हवाले से दुनिया के इकसठ दारुल हुकूमतों पर की गई तहकीक में सामने आया। स्विट्ज़रलैंड से ताल्लुक़ रखने वाले एक इदारे I Q visual की तहकीक के मुताबिक भारतीय दारुल हुकूमत में दो करोड़ अफराद मुकीम हैं, जिसके बाद बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका और अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल का नंबर आता है। तहकीक के मुताबिक नई Delhi की फ़िज़ा गाड़ियों और कारखानों के अखराज तामीरात से फैलने वाले गर्द व गुबार, कूड़ा करकट और करब व जवार में फसलों की बाकियात नज़र आतश करने से उठने वाले धुएं के बाइस जहरीली हो रही है। माहौलियाती इदारे ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि साल 2018 के दौरान नई Delhi की पीएम दो अशारिया पाँच की सालाना औसतन कसाफत हवा के लिहाज से एक सौ तेरह अशारिया पाँच क्यूबिक मीटर रही, जो चीन के शहर बीजिंग से दुगना जायद है, जबकि बीजिंग में ये मिकदार गुज़श्ता साल के दौरान पचास अशारिया नौ थी और वो दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आठवें नंबर पर मौजूद है। ख्याल रहे कि पीएम दो अशारिया पाँच या दो अशारिया पाँच माइक्रोमीटर से कम के ज़रात बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि ये फेफड़ों में सरायत कर जाते हैं। आलमी इदारा सेहत की जानिब से रोज़ाना के एतबार से हवा के मयार के रहनुमा उसूल मुकर्रर किया है, जो हवा की पीएम दो अशारिया पाँच क्यूबिक मीटर मिकदार के लिए पच्चीस माइक्रोग्राम्स है। दूसरी जानिब चीन ने बरसों तक माहौलियाती कवानीन नाफिज करने की सख्त कोशिशें की और इसके लिए आलूदगी फैलाने वाले कारखानों के खिलाफ क्रैकडाउन भी किया गया। ताहम इसका फ़ायदा उस वक्त हुआ जब फ़िज़ाई मयार की बेहतरी के लिए मुअस्सिर कानून साजी और वसी तर सियासी अज़ाइम का सहारा लिया गया। माहौलियाती इदारे की तहकीक के मुताबिक ख़ास तौर पर चीन के मेनलैंड में साल ब साल के एतबार से पी एम दो अशारिया पाँच की सतह में कमी वाक़ हुई है। ये रिपोर्ट तब सामने आई है जब Delhi के पार्लिमानी इलेक्शन कुछ महीने के बाद होने हैं। क्या Kejriwal और BJP इस चीज़ का दिफा कर पाएगी, ये आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। और क्या Congress इसका फ़ायदा उठा सकती है? इलेक्शन काफ़ी नज़दीक है और अब Delhi के रहने वालों को ये सोचना है कि आने वाले पार्लिमानी इलेक्शन में किसको वोट देना है। इस बार वोट का इस्तेमाल दिल से नहीं बल्कि दिमाग से सोच कर देना पड़ेगा।
Shaharbeen के मेंबर बनिए। आपको सिर्फ क्या करना है कि सब्सक्राइब का बटन दबाना है और उसके बाद बेल आइकन का बटन भी दबाना है ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन।